नमस्कार, स्वागत है आपका deswanews में। मैं इलीशा आपके साथ। रमजान के पाक महीने में लगातार iftar party का आयोजन किया जा रहा है। इसी बीच राबड़ी आवास पर आज iftar party का आयोजन है, जिसमें तेजस्वी यादव तमाम रोजेदारों को आज स्वागत करेंगे और साथ ही साथ बिहार के सभी राजनीतिक दलों को निमंत्रण भेजा है, जिसमें जेडीयू, आरजेडी, महागठबंधन के तमाम नेता शामिल होने वाले हैं। इसी बीच हम आपको बताएं कि पिछले दिनों सीएम नीतीश ने iftar party का आयोजन किया था सीएम आवास पर, जिसमें चिराग पासवान को निमंत्रण दिया गया था iftar party में शामिल होने के लिए, लेकिन चिराग पासवान iftar party में शामिल नहीं हुए। अब देखने वाली बात होगी कि जिस तरीके से राबड़ी आवास पर आज iftar party का आयोजन किया गया है और तेजस्वी यादव जो हैं चिराग पासवान को निमंत्रण दिए हैं iftar party में आने के लिए, तो आज चिराग पासवान निमंत्रण के बाद iftar party में शामिल होने के लिए जा रहे हैं। iftar party के नाम पर राजनीति सियासत की जाती है और वोट बैंक को कलेक्ट करने की कोशिश की जाती है। आपको बताएं कि 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं और 2025 में विधानसभा होने हैं, जिसको लेकर अब राजनीतिक गलियारों में काफ़ी उठापटक देखने को मिल रहा है। तमाम पार्टी एक दूसरे के ऊपर बयानबाजी करते दिख रही है। इसी बीच हम आपको बताएं, पिछले दिनों जिस तरीके से चिराग पासवान iftar party में शामिल नहीं हुए, हमेशा नीतीश और चिराग के बीच में अनबन चलते रहती है। जब से चिराग पासवान के पिता रामविलास पासवान जो है नहीं रहे, उनका निधन हो गया, उसके बाद से चिराग पासवान लगातार नीतीश को लेकर तंज कसते रहते हैं। अब जब तेजस्वी यादव जो है चिराग पासवान को इनविटेशन दिए हैं iftar party को लेकर, तो चिराग पासवान अब शामिल होने जा रहे हैं, जिसके बाद अब देखने वाली बात होगी कि क्या बीजेपी चिराग पासवान को सीट नहीं दे रही है, इस वजह से चिराग पासवान तेजस्वी की तरफ मूव कर रहे हैं। क्या आने वाले चुनाव में महागठबंधन के तरफ से तेजस्वी के साथ चिराग पासवान भी लड़ेंगे, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए देखते रहिए deswanews। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे Facebook और यूट्यूब पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।